इनके एक निर्माता ने कहा है कि वो राज्य सरकारों को 400 रुपए में देंगे दूसरे निर्माता ने कहा है कि वो राज्य सरकारों को 600 रुपए में देंगे और किंद्र सरकार को दोनों 1.500-1.500 रुपए में देंगे मेरी उमीद है कि इसको एक ही प्राइस होना चाहिए अलग अलग प्राइस नहीं होने चाहिए उन में से एक निर्माता का मैं इंट्रिव्य देख रहा था जो कह रहा था कि देड़ सो रुपई में जब वो किंद्र सरकार को दे रहे हैं तो उसमें भी उनको फाइदा हो रहा ह हैं तो 400 रुपई में और 600 रुपई में तो बहुत जादा फाइडा है सबको नमस्कार जैसा हम देख रहे हैं देश भर में करोना का बहुत जबर्दस्त कहर चाया हुआ है और इस करोना काल में जो सबको लग रहा है कि समाधान इसका एक ही है वो है वैक्सिन दिल्ली सरकार ने निरने लिया है कि 18 साल से उपर की उम्र के लोगों को फ्री वैक्सिन दी जाएगी हम कोशिश करेंगे कि इसको जल्द से जल्द और बड़े स्तर के उपर कैसे लोगों को वैक्सिन किया जाए इसका पूरा प्लान तयार किया जाए है आज सुबह हम लोगों ने दिली में एक करोड़ 34 लाक वैकशिन खरीदने की मंजूरी दिये हम कोशिश करेंगे कि यह जल्द से जल्द वैकसिन खरीदी जाए और लोगों को लगाई जाए इस महमारी में वैक्सिन एक समधान निकल के आ रहा है वैक्सिन जिन लोगों को लगी है उनका एक तरफ करोना नहीं होता या जिनको होता है उन लोगों को माईल्ट होता है उन में से अधिकतर लोगों को अस्पताल की ज़रूरत नहीं होती और अगर अस्पताल की ज़रूरत पड़े भी तो उनकी बीमारी सीरियस नहीं होती ऐसा देखने में आया है तो करोना एक तरह से अगर वैक्सिन सबको लग जाए तो करोना एक और बीमारी के तरह हो जाएगी एक तदर हो भी जी होगी भी तो ठीक हो जाएगी इंग्लेंड में अभी कुछ महीने पहले तक करोना का इतनी ही जबरदस्त कहर था जैसे भारत के अंदर है और वहां उन्होंने वैक्सिन बहुत बड़े स्थर के उपर अपने लोगों को लगाई तो करोना के अंदर उस लहर के कम होने का खतम होने का एक बहुत बड़ा कारण एक्सपर्ट्स वैक्सिन को मानते हैं कि जिस इंटेंशिटी के साथ अग्रेसिवनिस के साथ करोना वैक्सिन लगाई गई इंगलेंड में उसका करोना की लहर को खतम करने में बड़ा योगदान रहा वैक्सिन के एक निर्माता ने कहा है कि वो राज्य सरकारों को 400 उमीद है कि इसको एक ही प्राइस होना चाहिए अलग अलग प्राइस नहीं होने चाहिए उन में से एक निर्माता का मैं इंटर्व्यू देख रहा था जो कह रहा था कि डेड़ सो रुपए में जब वो केंदर सरकार को दे रहे हैं तो उसमें भी उनको फाइदा हो रहा है तो में नहीं है देश भर के अंदर केंदर सरकार ने कई दवाईयों के प्राइस के उपर कैप लगाए अलग अलग राज्य सरकारों ने हॉस्पिटल्स के प्राइस के उपर कैप लगाए कि अस्पताल जो है इससे ज्यादा नहीं ले सकते दान इस चीज़ के इतने लेंगे इस 500 रुपए पे ले आएंगे पूरी जिन्दगी पड़ी है प्रॉफिट कमाने के लिए ये टाइम करोना जब महामारी इतने बड़े स्थर पे पहले हुई है लोगों से ये प्रॉफिट कमाने का टाइम नहीं है मैं किंद्र सरकार से भी अपील करता हूँ कि अगर पड़े तो इस प्राइस को कम किया जाए एक बात की 18 साल से उपर की उम्र पे अभी लगाया जा रहा है लेकिन इसमा हमारी के दौरान हमें देखा कि हमारे 18 साल से कम उम्र के जवान और बच्चे भी इसमें बहुत जादा स सकती है उनके लिए भी seaf और effective हैं तो यही वैक्षिन लगाई जाए और अगर यह वैक्षिन उनको नहीं लगाई जा सकती दूसरी वैक्सिन की ज़रूर थै तो मैं उम्मीद करता हूँ कि जल्द दूसरी वैक्षिन भी इजाद होंगी जो बच्चों को भी लगाई जा सके उनको भी सेफ हो और एफेक्टिव हो दिल्ली में ऑक्सीजन बेड्स बढ़ाने का इस टाइम बहुत बड़े स्थर पे हम लोग काम कर रहे हैं अभी अभी में राधास स्वामी सत्संग ब्यास के वहाँ पे जो एक सेंटर बनाया गया है उसका मुआइना करके आ रहा हूँ आ इसको दो हजार बेड्स तक और फिर पांच हजार बेड्स तक लिजाए जाएगा इसके साथ साथ वहीं पे दो सो बेड्स का आई सीउ भी तैयार कर रहे हैं राधास स्वामी सत्संग में और तो मैं उमीद करता हूँ किसे जनता को काफी फाइदा होगा नमस्कार इस तरह क वाइरल वीडियोस और देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए जोड़े रहें अंधभक के साथ